हमारे क्रिष्णा फ्रेंड्स यह देखिए मेरा कनेर का पोधा मैंने एक चीनी मिट्टी के लगाया है इसको चीनी मिट्टी के पॉड में और यह देखिए यह बीच में से तो बिल्कुल टहनी ऐसी ही है पत्तिया नहीं है और उपर से बहुत बुशी हो गया थोड़े दिन ब बुशी हो जाएगा यह नीचे से भी तो यह बहुत घना होगा और इसमें फ्लॉरिंग भी बहुत अच्छी होगी तो मुझे दुख तो बहुत हो रहा है टैनिया काटने के लिए लेकिन कोई बात नहीं इसको हम दिबारा से प्रोपोगेट भी करेंगे और मैं आपको जाले यह ब्रांच इसकी काटूंगी इसके लिए प्रोपर पोदे का कटर जरब पड़ेगी ऐसे कटने ही बाएगा तो यह देखिए मैंने कटिंग कर दी है इसकी और ठीक ऐसे ही मैं सारी तहनिया इसकी काट दूंगी एक बार तो बहुत दुख होगा फ्रेंड्स लेकिन क यह से हम कहते हैं रफालो की ट्रीमिंग करती रेना चाहिए ठीक एसे ही पोदों की भी ट्रीमिंग करती रहना चाहिए ता कि हम इसको बैटर रिजल्ट ले सके यह देखिए फ्रेंड्स कैसे गजा गजा लगरा हैना मेरा प्रांट ता सुंदर अभी थोड़ी देर पहले हर बढ़ा भरा था और अब यह बिल्कुल को सूखने जैसा लग रहा है लेकिन कोई बात नहीं कि प्रूणिंग मुझे पहले ही कर दीनी चाहिए थी पर साथ के मौसम में मैं थोड़ा लेट हो गई हूँ प्रूणिंग करने में पर कोई बात नहीं तो इसको भी हम काटेंगे देखते हैं कैसे कटेगा यह बिकोज इतना बड़ा तो यह चलेगा नहीं और यह मुर्जा जाएगा जल्दी ही टैनिया इसकी लड़क जाएंगी जो की सही नहीं है हमारे पौधी के लिए तो कि फाइनली तो यह काटना ही पड़ेगा यह इसको रिपॉर्ट नहीं किया ना देहनियों को प्रापोगेट नहीं किया तो यह बिल्कुल मुर्जा जाएंगी तो इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है कि कभी भी हम अपने पेड से अपनी जड़ों से अलग हो करके नहीं सरभाई कर सकते है ना पर खेर एनिवे फिलालम ऐ इसा नहीं सोच सकते हैं और हमें अपने पौदे को अच्छी शेप देनी है तो इसलिए कटिंग तो करनी पड़ेगी दिल को मजबूत करना पड़ेगा और यह देखिए जहां से भी कटिंग हो रही है ना इनोट्स एरिया जो है यहां से री शूट कर जाएगा यह और बहुत बुशी हो जाएगा तो इसको बुशी बिनाने के लिए बहुत ही यह स्टेप लेना बहुत ही जरूरी हो जाता है यह देखिए फ्रेंड्स मैंने अभी दिखाया था आपको यह पेड मेरा कितना बुशी था इन फैक इस पर फ्लार भी आए वे थे तब किता सुंदर यह पेड लग रहा था लेकिन हां यह थोड़े दिन बाद यह जुकने लगता है देखिए टेहनिया वजन से जुकने हरनार से बाद करनी चाहिए एक तो छेशर को अच्छे से डिटओल से साफ करके ही कटिंग करनी चाहिए दूसरा हातों में गलप्स बैन के करनी चाहिए मैने गलप्स नहीं पैने कोई भी काम नहीं कर पाती हूं इसी लिए लेकिन अगर स्कीन अलर्जी है जिसको भी वो ग्लब्स पहन करके ही कटिंग करें तो I hope ये कने की प्रूनिंग का वीडियो अपको मेरा यूसफुल लगा होगा और इंफोमेटिव लगा होगा तो प्लीज मेरी चैनल को लाइक और स सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू सो मुच